हैलो वीवर्स वेल्कम टू मैं चैनल आज की में इस वीडियो में आपको सर्कुलर प्लाजो की कटीन बताने वाली हूं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारी वीडियो ko लाइक करें सेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर बेल आएकन नहीं बज यह उसे कम है तो आप धाय मीटर कपड़े में भी अच्छे घेर वाले प्लाजो की कटिन कर सकते हैं अई मैं बताती हूँ कपड़े को फोल कैसे करना है यह हमारा धाय मीटर कपड़ा है नंबाई मेरी सांती सिंचे इसलिए धाय मीटर कपड़े में हम बहुत ही इजी वे में अच्छे से बना सकते हैं प्लाजो कपड़े को लेंग साइड से डबल फोल करना है पहले अब हम लोग इससे इस तरीके से फोल करेंगे कपड़े को तिंगोने में पहले अच्छे से फोल करना है फिर हम लोग पहले कमर के लिए लगाएंगे निसान कमर हमारे जितना भी हो चौथाई भाग लेना है चौथाई भाग में दो इंच एड़ करना है यहां पर हमारे कमर आठाइस इंच है चौथाई भाग लेते हैं बेल्कुल कोने से मिलाते हुग बनाना है आपक जितना भी कमर हो उसमें दोश एंच कर लेना है बेल्कुल राउन सिप देना है अब यहां से हम लोग अपनी लेंड देंगे लंबाई लंबाई हमारा सैती सिंच है हम लोग दो इंच छोड़ेंगे बेल्ड के लिए तो पैती सिंच हुआ पैती सिंच में हम लोग एट करेंगे नीचे स्लाइक लिए शती सिंच हम लोग मार्जिन लगाएंगे शती सिंच का पूरे राउन में लगाना है अब हम लोग इस निसान से पहले राउन हम लोग कट कर लेते हैं बिलकुल निसान पर ही कट लाना है आप लोग देख सकते हम लोग का कितना घीर आया है तो हम लोग अपने बचेवा कप्रे से अपने बेल्ट की कटिन कर लेते हैं बेल्ट की लंबाई हम 20 इंच लेंगे 20 इंच पर निशान लगा लेते हैं पहरे अब बेल्ट की चौड़ाई 4 इंच लेना है ताके हाफ इंच हमारा स्लाई में जाएगा 2 इंच फोल्ड होगा और हमारा 2 इंच का बेल्ट बनकर बिल्कुल तयार हो जाएगा इसलिए हम लोग 4 इंच लेंगे विसे मिलाते हुए हम लोग अच्छे से निशान लगाकर कटिन कर लेंगे लेंटे हैं कर दी अच्छे से करने लोगा यह मारे बेल्ट की कटिन हो चूकी है यह हमारा प्लाजो है और यह हमारी बेल्ट है यह प्लाजो बनकर बहुत ज़्यादा बीटिफुल सा तैयार होता और इसमें बहुत ज़्यादा घेर आता है तो आप लोग जरूर करें और हमारे चैक तो आप देख सकते हैं यह हमारे प्लाजो का फाइनल लूक है और इसमें क अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं